हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल आइम शशांक तिवारी इंड इस इस माने दर वीडियो सो गाइज आज के एज वीडियो का टॉपिक है अगर आपके चैनल पर भी किसी वीडियो पर कौपिराइट क्लेम आया है तो दोस्तो आप उसको कैसे रिमुव कर पाओगे वह मैं आपको बताओं गया इस ताइम पे कैसे आप उसको रिमुव कर पाओगे वह सब आपको पता चलेगा इस वीडियो में क्योंकि दोस्तो इस वीडियो में आपको फुल टुटोरियल बताऊंगा अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर ये वीडियो देखने के बाद आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे कॉपीराइट क्लेम से डील करते हैं तो दोस्तो ये वीडियो आप सभी लोग की स्क्रीन पर तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके वीडियो पर को भी कॉपीराइट क्लेम आता है तो उस पर आप कैसे एक्शन ले सकते हो कैसे डिस्प्यूट कर सकते हो तो उसके लिए आपको उपन करना पड़ेगा क्रोम ब्राउजर को यहां पर यहां पर यूट पर क्लिक करोगे आपके सारे वीडियो आजाएंगे तो यहां पर आपको करना है कस्टमाइज चैनल पर क्लिक जैसे ही आप क्लिक करोगे कस्टमाइज चैनल पर तो आपको स्क्रॉल अप करना है यहां पर आपको क्लिक करना है वीडियो मैनेजर पर यहां पर आपको पर इसको शूट कर लिए था बट सोडी दोस्तों लेट Euro फोड़ा है थोड़ा सा क्योंकि इस युदियो फ्लेयादा महनत लगी है तो यहां यहां पर आपको करना क्या है यह जो c details लिखा है blue का लगा इसे पर आपको click कर दिना है तो दोस्तों जैसे ही जब आप अपने यह c details पर click करोगे तो यहां पर आपके सामने कुछ ऐसा page open होगा यहां पर लिखा है copyright summary and status तो दोस्तों यहां पर लिखा है the content id claim on your video does not affect your channel this is not a copyright strike मतलब अगर यह copyright strike होती तो आपके content id पे effect होता बट यह copyright claim है तो बस इस वीडियो पर एफेक्ट होगा इसका आपके चैनल पे इसका कोई effect नहीं होगा तो दोस्तों यहां पर लिखे आ रहे है channel impact not affected green टिक है मतलब आपके चैनल पर कोई इसका effect नहीं होगा बस वीडियो पर होगा यहां पर लिखे आ रहे visibility में अभी scheduled है and third जो लिखा है monetization तो यहां पर ineligable हो गया है red dollar बन गया मतलब कि यह जो वीडियो इसका हम लोग monetize से नहीं कर सकते हैं and उसके बाद नीचे लिखा है the content identified in your video is listed below along with detail and actions मतलब यहां पर इसके नीचे detail दिया तो यह impact on the video video cannot be monetized मतलब मेरे video पर क्या impact होगा वो यह है कि video monetize नहीं हो पाएगा and action पर यहां पर select action हम लोग को option मिलता है तो पहले हम लोग यह down arrow पर expand करेंगे and यहां पर वीडियो पर आप देख सकते हो यहां पर timeline पर इतना part दिखा रहा है कि यह zero से लेके one one minute thirty one second तक copyright claim है मतलब उ copyright claim है उतने एरिया पर मैंने copyrighted material यूज किया है तो यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों यह लिख के आ रहा है कि यह copyright owner है वो tune core कोई है तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले मैं आपको video play करके दिखा रहा हूँ आप देख सकते हो यहां पर जितने एरिया पर मैंने बोला है starting म जैसे मैं इंट्रो करता हूँ उतने एरिया पर ही copyright claim आया बाकी मुझे क्या लगा था कि जब मैंने वीडियो को play किया है Bluetooth speaker को play किया है तब copyright claim आना चाहिए बट फिलाल यहां पर यह गलस है mistake हुआ है यहां पर क्योंकि यह जो claim है by mistake हुआ है तो यहां पर इमनों करेंग क्या दोस्तों आपको गवडाना बिल्कुल भी नहीं है आपको ना वीडियो डिलेट करना है ना कुछ करना है पहले आपको चेक करना है actions कितने आपको मिलते है select action पर आपको click करना है तो पहला option है trim out segment मतलब जितने segment पर आपको copyright claim में trim कर दो replace song song replace कर दो या mute song या तो आप song को ही mute क दो एंड उसके बाद अगर आपको यह तीनों option नहीं करना है तो दोस्तों last में आपको एक option मिलता है do you have rights to this content dispute में अगर आपके पास इसका right है अगर आपका original content है तो आप इस पर dispute भी कर सकते हो मतलब कि इस पर fight भी कर सकते हो इसके against action भी ले सकते हो तो आपको अगर तीनों option नहीं करना है अगर आपकी गलती आप जानते हो कि copyrighted material तो आप उपर कोई तीन option सेलेक्ट करो अगर आपकी कोई गलती नहीं आप genuine creator तो आप नीचे यहां dispute पे click कर सकते हो तो यहां पर मैं genuine creator मुझे पता है कि मैं कभी भी किसी कभी material copyrighted material use नहीं करता हूँ मेरा जो भी content होता है वो genuine होता है तो यहां simply मैं dispute का option select करूँगा बर दोस्तों उससे पहले मैं यह सब कुछ कट करूँगा यह जो पेज आया है copyright summary का इसको कट करके मैं ले चलूँगा आपको वीडियो एडिट पे तो दोस्तों यहां पर मैं simply इसको exit करता हूँ यहां पर यह जो वीडियो है मेरा unboxing of bluetooth speaker तो यहां पर मैं इस पे सेलेक करूँगा और जो हम लोगो pen select edit करने का option लता है उसे edit करने की option पर हम लोग जाएंगे details पर तो दोस्तों यहां पर देख सकते हो यह वीडियो की summary आ गई है तो यहां पर left hand side पर third option है editor का इस editor पर हम लोगो क्लिक करना है तो दोस्तों यहां पर आपको देख सकते हो अग audio का जो audio यहां पर बना है तो इस पर आपको क्या करना है ये ऑन्टियोपर expand करना ये जो aries inspect पर基本 लिद्ग करने के बाद आपको audio प्लस करने का option आएगा मतलब यहां से audio change कर सकते हो कर सकते हो अगर आपकी गल्ती है तो आप simply यहां पर आपनी audio change चैंज कर सकते हो तो Quit कर सकते replace song in your video using the tools below तो यहां पर दोस्तों जो हम लोग को tools नीचे मिलते हैं उसके help आपको आडियो को mute कर सकते हैं replace कर सकते हैं और erase कर सकते हैं तो यहां पर दिख सकते हैं पहला option erase audio अगर आप चाहो तो आडियो को erase भी कर सकते हो अगर आपको erase नहीं करना है तो आप audio को replace भी कर सकते हैं यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह लिखा है add or replace audio यहां से इतने सारे free हम लोग को background music मिलते हैं यहां पर कोई भी यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह जो content है मतल़ जि मेरा तो यह content genuine है इसलिए मैं यहां पर erase नहीं करने वाला हूं तो यहां पर simply हम लोग इसको cut करेंगे एंड हम लोग चलेंगे वापस dispute वाले option पर क्योंकि दोस्तों मेरा जो content है वो genuine है तो यहां पर यह सब हम लोग को back कर देना है अगर आपकी गलती है तो आप यहां पर से जाएंगे सी डीटेल पर सी डीटेल जाने के बाद हम लोग के सामने फिर से यह सारे option आ जाएंगे तो दोस्तों यह option आने के बाद हम लोग को click करना है select action तो यहां पर दोस्तों आपको फिर से वही four option देखने को मिलेगा तो मैं last option पर click करूंगा पूरे confidence के साथ क्योंकि मैं genuine creator हूं तो दोस्तों जैसे ही मैं dispute पर click करूंगा मेरे सामने कुछ ऐसे option आएंगे कि remember that the following are not valid reason to dispute a content ID के लिए मतलब अगर आपको यह 3 reason है तो आप valid नहीं हो यह dispute करने के लिए तो यहां पर पहला option है I own a copy of the song और वीडियो मैंने की मैंने copy किया है and second है कि I am not making money from my video यह भी give credit to the copyright owner मतलब कि आप चाहो तो मैं जो owner है उसको copyright जिसका मैंने material यूज के उसको मैं credit दे दूगा तो यह भी कोई valid reason नहीं है तो अगर आपका यह सब reason नहीं है तो नीचे option है my dispute is not based on any of the reason above I would like to dispute the content ID claim उसका आद आपको tick करने बदद continue पर click कर दिने है तो आपके पास second option है का पहला था confirm eligibility का second option is select type तो दोस्तों यहां पे select type पे आपको four option मिलते है four types मिलते है original content and second license, third fair use and public domain तो दोस्तों यहां पे दो option मेरे को सही लगे थे मेरे लिए एक था fair use का and एक था original content तो दोस्तों पहले मैं सुचा कि fair use पे click करूँ पर यहां पे लिखा था कि यह जो fair use है वहां पे मैंने permission leave हुई है कि मैं अराम से use कर सकता हूं यह deal हुई है बट दोस्तों ऐसी कोई deal नहीं हुई है मेरा जो content हो पूरा original है तो मुझे यह fair use करना सही नहीं लगा क्योंकि मैं भी दोस्तों first time यह face कर रहा हूं problem इससे पहले मेरे को copyright claim का कोई भी experience नहीं था तो मुझे लग to it तो यहां पर मैं पहला option select करूंगा original content का तो यहां पर दोस्तों हम लोग को continue पर click कर देना है जैसी continue पर click करें यहां पर third stage पर आएंगी जहां पर लिखा है review requirements तो यहां पर लिखा है confirm that everything is yours यहां पर सारी चीज़ आपको term condition पढ़ना है last में लिखा है एक condition ठीक करना है जिस यह जो मेरा bluetooth speaker का video है इसमें सारी creation मेरी है इसमें किसी का भी और content यूज़ नहीं हुगा है फिलाल एक बात अलग है कि जो background music यूज़ यूटूब audio library की है तो वो दोस्तों free होती है हम सबी लोग अकले वो मैं बाद में अपने feedback पर लिख दूँगा तो दोस्तों यहां पर मै proof है आपका ownership है उसका proof दो यहां पर required है तो दोस्तों यह देखो यह तो possible नहीं है कि मैं audio library का कोई proof देपाऊं तो यहां पर मैं अपना feedback ही लिखूंगा जो भी मुझे सही लगेगा कि ऐसा है मैं मैं यूटूब को अपने तरफ का जो मेरा side है वो मैं clear कर दूँगा कि मैं genuine creator ह और मैं कभी भी कोई copyright material का यूज नहीं करता हूँ अपने वीडियो में यह जो copyright claim आया है यह done by mistake है यह सारी चीज़ मैं बताऊंगा अपनी problems बताऊंगा YouTube को यह भी बता दूँगा कि यह जो audio use किया मैंने यह मैंने audio YouTube की audio library से ही use किया जैसे उनको यह पता चल जाए कि हां मतल इसा प्रूफ यहां पर लिख देना है अगर आपके पास कोई प्रूफ नहीं है तो यहां पर आपको अच्छे से एक statement लिख देना है तो दोस्तों यहां पर मैंने वीडियो को कर दिया था पॉस और मेरा statement ready हो गया उसके यहां पर नीचे लिखा है please review the statements below and check the box to agree तो यहां प इसके बाद यह जो second statement है वह है I understand that the claimant will be able to review my video and my dispute rational तो यहां पर दोस्तों इस पर भी अनलों को टिक कर देना है कि हां जो इसने भी claim किया है वो मेरे वीडियो को मेरा provide मैंने rational किया है वो दोनों को review कर सकता है तो इस पर भी टिक करना है यह जो last है कि यहां पर लिखा है कि I understand that feeling fraudulent dispute may result in termination of my YouTube account कि इस पर last में यह टिक करने को बोल रहा है कि आप यह accept करते हो कि अगर मैंने fraud dispute submit किया होगा तो यहां पर इसका result यह भी हो सकता है कि यह मेरे channel को terminate भी कर दें तो दोस्तों यह आपको डरनी जो रहतनी है यहां पर आपको टिक करना है दोस्तों नीचे आप आपको अपने पर confidence है तो आपको बिना डरे इसको टिक करना है क्योंकि डरता वही है जो गलत होता है जिसको पता होता है कि यहां उसने copyright material यूज किया बड़ दोस्तों यहां पर हम लोग genuine YouTube प्रेट है तो हम लोग इस पर इदम confidence के साथ टिक करेंगे and simply यहां पर जो नीचे submit लिख है उस पर क्लिक करेंगे and दोस्तों submit पर क्लिक करने बाद आपके सामने यां लिख्या जाएगा dispute submitted तो यहां पर लिख्या रहे है dispute will be sent to the claimant for review मनलब कि उसके पास जिसने भी claim दिया आपको उसके पास यह review कर ले जाएगी और उसके बाद 30 देस रहेगा 30 देस के अंदर उसको यहां पर कुछ भी dispute का reply करना है अगर वो reply नहीं करेगा तो यह जो claim है वो आपकी चैनल से हट जाएगा and दोस्तों इसी किसासत मैं आपको अभी latest screenshot दिखा दे रहा है यह वीडियो 26 अप्रेल का है पर यहां पर जो screenshot है आज क्या है 11 महीं का यहां पर लिखा है dispute expires in 14 days म complete हो गया है इस dispute को अभी तक कोई भी मेरे पास उस claimant का reply नहीं आया है आप खुछ सोचो दोस्तों दस दिन में अभी तक उसने कोई reply नहीं दिया है इसका मतलब कि यह जो copyright claim था यह done by mistake था and यह जो सामने से था वो fake था क्योंकि अगर real होता दोस्तों उसको भी tension होती हो सामने से कुछ ना कुछ reply जरूर करता तो दोस्तों यह था आज का वीडियो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को like कर देना चैनल पे नहीं आयो तो चैनल को subscribe कर देना क्योंकि मैंसे अच्छी झाल झाल